हेलो गाइस, आज हमारा tenses का पार्ट 3 है। पार्ट 2 और पार्ट 1 पर पहले मैं वीडियो बना चुकी हूँ tenses की। सो गाइस, अगर आपने पार्ट 2 नहीं देखा तो आपको वो लाजमी देखना चाहिए, क्योंकि पार्ट 1 में हमने इनडेफिनिट पार्ट कवर किया है तमाम tenses की टाइप्स का। ये 3 टाइप्स हैं tenses की, प्रेजेंट, पास्ट और फ्यूचर। सो हमने इसका इनडेफिनिट पार्ट कवर कर लिया है tenses पार्ट 2 में। पार्ट 1 में सारे tenses का ओवरव्यू है थोड़ा बहुत। सो गाइज, आपको वो दोनों वीडियोस देखनी चाहिए लाजमी। और आज इस वीडियो में हम कवर करेंगे कंटिन्यूस पार्ट को। इन तीनों tenses के प्रेजेंट, पास्ट और फ्यूचर के कंटिन्यूस पार्ट को हम कवर करेंगे। सो गाइज, आपने वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना है और स्टेप बाय स्टेप इन सब टाइप्स को जो है एलोबरेट किया जाएगा। ओके गाइज, सबसे पहले हम देख लेते हैं कि कंटिन्यूस टेंस होता क्या है। इनडेफिनिट हमने पढ़ लिया फर्स्ट पर, और सेकंड पर है कंटिन्यूस टेंस। कंटिन्यूस टेंस की पहचान कैसे की जा सकती है? ऐसा टेंस जिसको देखकर पता चले कि इसमें कोई भी काम चल रहा है। कंटिन्यूस टेंस कौन सा टेंस होता है? जिसके एंड पर रहा है, रही है या फिर रहे हैं आता है, वो कौन सा टेंस होता है? वो कंटिन्यूस टेंस होता है। उर्दू में तो पहचान हमें पता चल गई। अब इसको देखते हैं इन तीनों tenses की तीनों टाइप्स में, जैसे कि present continuous है, past continuous है और future continuous है। present continuous कैसे हो सकता है? जैसे कि मैं खा रही हूँ। अब देखिए, रहा है, रही है, रहे हैं, ये है इसकी पहचान present continuous की। मैं पानी पी रही हूँ या फिर पी रही हूँ, मैं जा रही हूँ, तो यहाँ पर आप गौर करें एंड पर रही हूँ, रही हूँ आया है, या फिर रहा हूँ आता, या फिर रहे हैं आता, तो ये क्या होता? ये एक present continuous टेंस होता। ओके, तो ये हो गया present continuous. इसको भी हम अभी देखते हैं, मज़ीद इसकी एलोबरेशन मैं करूँगी। सो सेकंड पर है past continuous. पास्ट, अब यहाँ से देखिए, यहाँ पर था प्रेजेंट। प्रेजेंट का मतलब होता है मौजूद, यानी कि मौजूदा वक्त में जो काम जारी हो, जैसे कि रहा है, रही है, रहे हैं। लेकिन पास्ट में क्या होगा? गुजरा हुआ कल, मतलब कि कोई गुजरी हुई बात होती है तो हम उस चीज़ को बोलते हैं था, थी, थे। कंटिन्यूस मतलब रहा तो आना ही है इसमें, रहा, रही या फिर रहे। सो past continuous में क्या होगा? रही, थी, रहे थे, या फिर रही थी, रहा था, रही थे, रहे थे। कल मैं पढ़ रही थी, कल मैं सो रही थी, कल मैं जा रही थी। सो यहाँ पर भी वही रही थी वाली बात हो रही है, तो ये past continuous टेंस है।
थर्ड पर है future continuous tense. Future continuous मतलब कि फ्यूचर, आने वाला कल, मुस्तकबिल में कोई काम जारी हो रहा हो, मुस्तकबिल में कोई काम हो रहा हो, उसके होने का हम सोच रहे हों, तो वो क्या होता है, वो फ्यूचर कंटिन्यूस टेंस होता है। जैसे कि मैं कल मैं जा रही होंगी, कल मैं खा रही होंगी, होंगी मतलब कि आने वाले वक्त की बात हो रही है, रही होंगी, रहा होगा, रही होंगी, रहे होंगे। ओके, तो ये हमने इसका ओवरव्यू ले लिया। अब हम देखते हैं present continuous टेंस को। Present continuous tense, present continuous tense में इसकी डेफिनेशन है कि the present continuous tense indicates that an action or condition is happening now. मतलब कि जो अभी काम हो रहा हो, जो मौजूदा वक्त में जो काम जारी हो, उसको हम बोलते हैं present continuous टेंस। चार तरीक़ों से हम इसको लिख सकते हैं, एफर्मेटिव, नेगेटिव, इंटरोगेटिव और negative plus affirmative, sorry negative plus interrogative यहाँ पर आना था। ओके, तो सबसे पहले देखते हैं एफर्मेटिव कैसे हो सकता है present continuous टेंस। मैं काम कर रही हूँ। अब देखें प्रेजेंट में हो रहा है काम कि मैं काम कर रही हूँ, ये सिंपल टेंस है, अफर्मेटिव टेंस कहलाएगा। मैं काम नहीं कर रही हूँ, ये एक नेगेटिव टेंस है। इसी तरह क्या मैं काम कर रही हूँ, सो ये सवालिया फ़िक्रा है यहाँ पर, तो ये एक इंटरोगेटिव टेंस है। इनके रूल्स भी हम देखेंगे। सो क्या मैं काम नहीं कर रही हूँ, तो यहाँ पर गौर करें आप, इसके अंदर नेगेटिव भी है और इंटरोगेटिव भी है। नहीं कर रही हूँ नेगेटिव, क्या मैं कर रही हूँ, क्या मैं काम, तो यहाँ पर ये इंटरोगेटिव, मतलब कि ये दोनों ही हैं इस टेंस में। सो इन चार तरीक़ों से हम लिख सकते हैं किसी भी टेंस को। अब देख लेते हैं present continuous टेंस के रूल्स, कि किन रूल्स को फॉलो कर कर हम टेंस क्रिएट कर सकते हैं present continuous टेंस का। जैसे कि use ING with the first form of verb. Present continuous tense में फर्स्ट फॉर्म यूज़ होगी, लेकिन फर्स्ट फॉर्म के साथ ING use होगा। देखिए जहाँ भी कंटिन्यूस आ जाए ना, वहाँ पर वर्ब के फर्स्ट फॉर्म के साथ हम ING add ज़रूर करते हैं। ओके, यहाँ तक क्लियर हो गया। जैसे कि है ईटिंग, ईट फर्स्ट फॉर्म है, ING add हुआ है। Eating, drinking, dancing, etc।
और दूसरी बात कि इसमें is M R का यूज़ किया जाता है। Is M R यहाँ पर हेल्पिंग वर्ब होते हैं। एम कहाँ पर यूज़ होता है? एम तो सबको पता है, एम सिर्फ आई के साथ ही यूज़ होता है। Am always used with I, जैसे I am a girl, I am a teacher. Okay, so am सिर्फ आई के साथ यूज़ होता है, इसका हमें पता चल गया। अब रह गया इज़ और are. Is always used with a singular subject. Is जो है हमेशा सिंगुलर सब्जेक्ट के साथ यूज़ होता है, सिंगल नेम के साथ यूज़ किया जाता है। ओके, एग्जाम्पल क्या है, इज़ किसके साथ यूज़ हो सकता है? जैसे कि है he, she, it and any singular name, जैसे कि आयशा, राबिया, अलग अलग इस तरह से। Are always used with plural subject, यानी कि दो या दो से ज़्यादा नामों के लिए हम यूज़ करते हैं are. For example, you, we, they and plural name, यानी कि किसी प्लूरल नेम के साथ, या फिर you, we और दे। ओके, यहाँ तक हमें क्लियर हो गया। तीसरी बात ये, जब हम नेगेटिव बनाएंगे present continuous टेंस को, तो is M R के साथ जो है हमने उसके बाद हमने नॉट लगाना है। For example, in negative sentence use not after is am are. Is am are जब हम यूज़ कर लेंगे, अब हमने नेगेटिव में बात करनी है, ना में बात करनी है, तो is M R इन तीनों में से कोई भी यूज़ हुआ हो सेंटेंस में, तो उसके बाद हम जस्ट not add कर देंगे। ओके, जब हमने बनाना हो इंटेरोगेटिव यानी कि सवालिया, तो क्या करना है, is M R हम यूज़ करेंगे सब्जेक्ट से पहले। फॉर एग्जांपल I हो सकता है सब्जेक्ट, कोई नेम हो सकता है, वही हो सकता है, कुछ भी हो सकता है, कोई नाउन या प्रोनाउन। तो उससे पहले हमने क्या करना है, उससे पहले हमने is M R में से कोई भी एक जो यूज़ हो रहा होता है सब्जेक्ट से पहले हमने यूज़ कर देना है। ओके, यहाँ पर आर ये एक्स्ट्रा आ गया है यहाँ पर। ओके, तो रूल्स हमने देख लिए। अब देखते हैं कुछ सेंटेंस एग्जाम्पल्स इनकी। मैं काम कर रही हूँ, जो कि मैं अभी यहाँ पर अभी हम पीछे पढ़ के आए हैं कि इसका क्या हो सकता है अफर्मेटिव। इसको अगर हम इंग्लिश में कन्वर्ट करें तो क्या होगा, I am working, मैं काम कर रही हूँ। इसका मतलब बनेगा कि मैं काम कर रही हूँ। देखिए आई के साथ हमेशा एम यूज़ होता है और present continuous टेंस में, यानी कि जहाँ पर रहा हूँ, रही रहा हूँ, रही हूँ या रहे हैं की बात हो रही हो, वहाँ पर हमने is, am, are helping verb use करने हैं, फर्स्ट फॉर्म के साथ ING use करने हैं, और अब यहाँ पर आई है तो हमने am use किया है। इज़ हमेशा सिंगुलर नेम के साथ यूज़ होगा और आर हमेशा प्लूरल नेम के साथ। Very simple. अब इसको बनाते हैं नेगेटिव। मैं काम नहीं कर रही हूँ, I am, देखिए is M R मैंने अभी बताया था रूल्स में, उसके फ़ौरन बाद हमने नॉट लगा देना है। I am not working, मैं काम नहीं कर रही हूँ। अब इसको बनाते हैं इंटेरोगेटिव, क्या मैं काम कर रही हूँ, तो इसका क्या होगा, देखिए एम चला जाएगा सब्जेक्ट से पहले, एम आई वर्किंग, क्या मैं काम कर रही हूँ। और अगर मैं कहना चाहूँ कि क्या मैं काम नहीं कर रही हूँ, तो इसका होगा कि am I not working. Am पहले ही रहेगा, वर्किंग वैसे का वैसा, आई अपनी जगह पर, बस यहाँ पर नॉट आ जाएगा आई के बाद। ओके, सो ये हमने देख लिया present continuous tense. Okay guys, I hope आप लोगों को present continuous समझ आया होगा। अब देख लेते हैं past continuous टेंस। सेकंड पर है past continuous टेंस। पास्ट मतलब कि बीता हुआ कल, गुजरा हुआ कल, माजी। कंटिन्यूस मतलब कि कोई भी काम का जारी होना। past continuous यानी कि कोई भी काम पास्ट में हो रहा था, जिस भी टेंस में ये शो हो कि काम हो रहा था, रहा था, रही थी या फिर रहे थे, ये चीज़ शो करे कोई भी टेंस, तो वो past continuous टेंस होता है, past continuous का टेंस होता है। This verb indicates the continuation of an action in the past. ये क्या शो करता है? Continuation of an action in the past, यानी कि पास्ट में जो एक्शन हो रहा था उसको शो करता है, पास्ट में जो काम जारी था उस चीज़ को शो करता है ये past continuous tense. For example, मैं पढ़ रहा था या मैं पढ़ रही थी। अब देखिए यहाँ पर रहा था की बात हो रही है, जहाँ पर भी एंड पर रहा था, रही थी या फिर रहे थे, इसकी बात हो तो वो past continuous का टेंस होता है। मैं कल खेल रहा था या मैं कल खेल रही थी, तो ये भी past continuous का टेंस है। तो इसकी निशानी आपने याद रखनी है, रहा था, लड़की होगी तो रही थी, काफ़ी सारे होंगे तो रहे थे। ओके, इस तरह इसको भी चार तरीकों से हम लिख सकते हैं, affirmative, negative, interrogative and negative interrogative. मैं काम कर रही थी, ये एक एफर्मेटिव है टेंस है, सिंपल टेंस कि मैं काम कर रही थी।
मैं काम नहीं कर रही थी, ये एक नेगेटिव टेंस है past continuous का, इसमें ना की बात हो रही है। क्या मैं काम कर रही थी, यहाँ पर सवाल है, सवाल की बात हो रही है, सवालिया है फिक्रा, तो ये एक इंटरोगेटिव टेंस है। क्या मैं काम नहीं कर रही थी, अब यहाँ पर नेगेटिव भी है और इंटरोगेटिव भी है, यहाँ एंड पर हम लगाएंगे क्वेश्चन मार्क। तो देखिए, क्या मैं काम नहीं कर रही थी, यहाँ पर नहीं है तो नेगेटिव है ये, और क्या मैं काम मतलब कि क्या की बात हो रही है, तो फिर ये एक इंटरोगेटिव भी है, मतलब कि इस एक टेंस में नेगेटिव और इंटरोगेटिव दोनों ही बातें हैं। अब ये तो हमने देख लिया कि tenses किस तरह की होती हैं, क्या पहचान होती है कि इसके एंड पर क्या आता है। ओके, डेफिनेशन हमने देख ली। तो अब इसके देखते हैं हम रूल्स कि किस तरह से हम जो है टेंस क्रिएट कर सकते हैं इन रूल्स को फॉलो करके। For example, use ING with verb, यानी कि फर्स्ट फॉर्म ऑफ वर्ब। देखिए, कोई भी टेंस होगा कंटिन्यूस का, उसमें फर्स्ट फॉर्म के साथ ING ज़रूर लगेगा, मस्ट है। ओके, तो ये भी एक past continuous का टेंस है, सो यहाँ पर ING तो लगना ही है फर्स्ट फॉर्म के साथ वर्ब की। और दूसरी बात, यहाँ पर था की बात हो रही है, तो वॉज का मतलब क्या होता है, था। तो वॉज हमने यूज़ करना है कब, जब सिंगुलर सब्जेक्ट की बात हो तो हमने यूज़ करना है वॉज, जैसे कि ही, she, it, आई, इनके साथ हमने वॉज यूज़ करना है। For example, I was dancing, मैं डांस कर रही थी। ठीक है, डांसिंग मतलब ये रहा होने को जाहिर कर रहा है, रहा है, रही है, रहे है को, मतलब रहा, रही, रहे है नहीं होगा यहाँ पे, क्योंकि ये प्रेजेंट का टेंस नहीं है, पास्ट का है। वॉज है तो मतलब यहाँ पे रहा था, रही थी, रहे थे, ये चीज़ यूज़ होगी। इसका मतलब कि मैं डांस कर रही थी। Use were with plural subject. Were का मतलब भी, वॉज का मतलब होता है था, वर का मतलब होता है थे, तो वर यूज़ होगा प्लूरल सब्जेक्ट के साथ, जैसे कि है you, we, they. For example, they were dancing, वो डांस कर रहे थे। नेक्स्ट है, in negative sentence not is used after was were. Present continuous में क्या था, is, M, are उनके हेल्पिंग वर्ब थे, उसके बाद में हम not use करते थे। सो यहाँ पर हेल्पिंग वर्ब है वॉज वर, वॉज वर, तो यहाँ पर वॉज वर के बाद हम not use करेंगे नेगेटिव बनाने के लिए। इंटरोगेटिव बनाने के लिए वॉज वर जो है वो सब्जेक्ट से पहले आ जाएगा। Okay, in interrogative sentence was were are used before a subject. Okay, यहाँ तक हमें क्लियर हो गया, ये थे रूल्स। अब हम देख लेते हैं इन tenses को, इन सेंटेंसेस को इंग्लिश में कन्वर्ट करके इन रूल्स के मुताबिक।
जैसे कि था कि मैं काम कर रही थी, एक एफर्मेटिव टेंस है, इसका होगा I was working. देखिए रही थी, रही क्या शो कर रहा है, वर्किंग, थी शो कर रहा है पर वॉज, I was working, मैं काम कर रही थी। मैं काम नहीं कर रही थी, ये एक नेगेटिव है, नेगेटिव टेंस है, तो यहाँ पर जस्ट हमने not add कर देना है वॉज के बाद, I was not working. अब इंटरोगेटिव बनाना है, सवालिया बनाना है, तो क्या लिखेंगे, क्या मैं काम कर रही थी। तो ये एक इंटरोगेटिव टेंस है, एंड पर हमने क्वेश्चन मार्क लाजमी लगाना है। तो अब सब्जेक्ट से पहले आ जाएगा वॉज, वॉज I working, यानी कि क्या मैं काम कर रही थी। और अगर मैंने कहना हो कि क्या मैं काम नहीं कर रही थी, तो was I same, working same, just I के बाद हमने not add कर देना है। वॉज I not working, क्या मैं काम नहीं कर रही थी, यहाँ पर भी क्वेश्चन मार्क आएगा। ओके, सो past continuous हमने देख लिया। past continuous क्या शो करता है, पास्ट में जो काम हो रहा था, गुजरे हुए कल में जो काम हुआ था उस चीज़ को शो करे, वो क्या होता है, वो past continuous टेंस होता है, जैसे कि रहा था, रही थी या फिर रही थी। सो सेकंड जो है हमें क्लियर हो गया past continuous क्या होता है। अब हम देखते हैं future continuous को। थर्ड पर है future continuous. फ्यूचर का मतलब होता है मुस्तकबिल, यानी कि आने वाला कल, और कंटिन्यूस का मतलब होता है जारी रहना, यानी कि मुस्तकबिल में जो काम जारी हो वो क्या कहलाता है, वो टेंस future continuous टेंस कहलाता है। This verb indicates the continuation of a work in the future, यानी कि फ्यूचर में उस काम के जारी रहने को जो जाहिर करते हैं टेंस, वो क्या कहलाते हैं, वो future continuous टेंस कहलाते हैं। सो इनको भी चार तरीक़ों से डिवाइड किया गया है, मतलब कि चार तरीक़ों से हम इनको लिख सकते हैं, एफर्मेटिव, नेगेटिव, इंटरोगेटिव और नेगेटिव इंटरोगेटिव। जैसे कि मैं काम कर रही होंगी, सो गा, गी, गे जिस भी टेंस के एंड पर आएंगे वो शो करेंगे फ्यूचर को, ठीक है। और क्योंकि ये एक कंटिन्यूस का टेंस है तो यहाँ पर रहा, रही, रहे तो मस्ट है। सो रही होंगी, रहे होंगे या फिर रही, रहा होगा। ओके, मैं काम कर रही होंगी, मैं काम नहीं कर रही होंगी, ये एक नेगेटिव टेंस है। क्या मैं काम कर रही होंगी, ये सवालिया है, इंटरोगेटिव। क्या मैं काम नहीं कर रही होंगी, तो ये है नेगेटिव इंटरोगेटिव टेंस। ओके, यहाँ तक हमें क्लियर हो गया। अब हम देख लेते हैं future continuous टेंस के रूल्स, कि इन रूल्स को फॉलो करके हम टेंस कैसे क्रिएट कर सकते हैं।
First of all, will will be used with singular and plural subject. देखिए, पहले होता था कि will shall हम यूज़ किया करते थे, लेकिन अब will he use होता है सबके साथ, आई हुई के साथ भी और बाकी <clears throat> सबके साथ, प्रोनाउंस नाउन्स के साथ। ओके, will भी हम यूज़ करेंगे यहाँ पर सिंगुलर के साथ भी और प्लूरल सब्जेक्ट के साथ भी। In negative sentence will not be used with a subject. Subject के साथ will not be use होगा, बी आ जाएगा एंड पर, विल और बी के मिड में नॉट आएगा, will not be. और जब हम इंटरोगेटिव बनाएंगे टेंस को तो विल आ जाएगा सब्जेक्ट से पहले और बी आएगा सब्जेक्ट के बाद। इस तरह से फिक्रा जो है वो सवालिया बन जाएगा। अब ये तो हमने देख लिए रूल्स को देख लिया। अब हम टेंस क्रिएट करके देखते हैं, क्योंकि टेंस क्रिएट किए बगैर अच्छी तरह माइंड में नहीं बैठेगा। जैसे कि मैं काम कर रही होंगी, I will be working. मैं काम कर रही होंगी यानी कि I will be working. अगर मैं नेगेटिव में बोलना चाहती हूँ इंग्लिश में कि मैं काम नहीं कर रही होंगी, तो मैं बोलूँगी I will not be working. तो यहाँ पर आप गौर करें, फर्स्ट रूल की तरह हमने यहाँ पर will be use किया है, किसमें? future continuous टेंस में। ओके, और हमने जब नेगेटिव बनाया है तो विल और बी के दरमियान में not use किया है, will not be, I will not be working यानी कि मैं काम नहीं कर रही होंगी। अगर मैं कहना चाहूँ कि क्या मैं काम कर रही होंगी, यानी कि इंटरोगेटिव बनाना चाहती हूँ, सवालिया बनाना चाहती हूँ, तो विल आ जाएगा आई यानी कि सब्जेक्ट से पहले और आई के बाद आ जाएगा be. Will I be working, क्या मैं काम कर रही होंगी। और अगर मैं कहना चाहती हूँ कि क्या मैं काम नहीं कर रही होंगी, तो मैं कहूँगी कि will I not be working. देखिए बी हमने यूज़ किया था आई के बाद, लेकिन जब हम इसको नेगेटिव भी ऐड करेंगे इस इंटरोगेटिव में तो आई के बाद आएगा नॉट और उसके बाद आएगा be. Will I not be working. Okay, तो एंड पर क्वेश्चन मार्क लाजमी लगाना है। देखिए जो हमने रूल्स देखे थे उसी के मुताबिक हैं ये tenses. Will be use किया है यहाँ पर, ये देखें will be affirmative tense में, और जब नेगेटिव बनाया है तो will not be use किया है, will not be. और जब हमने इंटरोगेटिव बनाया है तो will use किया है सब्जेक्ट से पहले और बी यूज़ किया है सब्जेक्ट के बाद। देखिए सब्जेक्ट है आई, विल यहाँ पर यूज़ हुआ है सब्जेक्ट से पहले और बी यूज़ हुआ है सब्जेक्ट के बाद।
और यहाँ पर नेगेटिव इंटरोगेटिव टेंस में विल वैसे का वैसा आई से पहले, बस ये चेंज आया है कि आई को हमने, नॉट को हमने लिख दिया है आई के फ़ौरन बाद और उसके बाद हमने बी लगा दिया है, मतलब कि आई और बी के मिड में not add कर दिया है। अगर तो हम इंटेरोगेटिव नेगेटिव सेंटेंस बनाना चाहते हैं, जैसे कि क्या मैं काम नहीं कर रही होंगी, इस तरह का। ओके गाइस, तो ये हमने देख लिया future continuous टेंस। तो यहाँ पर हमारा ख़त्म होता है कंटिन्यूस वाला पार्ट। ओके, तो हमने देख लिया future continuous, present continuous और past continuous को। सो हमारा ये कंटिन्यूस पार्ट भी अब क्लियर हो चुका है। पार्ट 2 में हमने इंडेफिनिट कर लिया है क्लियर, और आज पार्ट 3 में हमने कंटिन्यूस क्लियर कर लिया है। ओके गाइस, अगली वीडियो में हम देखेंगे प्रेजेंट परफेक्ट, पास्ट परफेक्ट और फ्यूचर परफेक्ट को, यानी कि परफेक्ट पार्ट को हम क्लियर करेंगे। सो गाइस, आपने चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना है ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे। आपने बेल आइकन को भी प्रेस करना है, बेल आइकन को प्रेस करेंगे तो ही नोटिफिकेशन आप तक पहुंचेगा। ओके गाइस, वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक ज़रूर किया करें और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thanks for watching, stay tuned.